आंखें खोलो और सपना देखो, क्योंकि खुली आंखों से ही सपने सच होते हैं। पर सपना क्या था भूल गए। हाँ, तो सपना देखो कि तुम्हारी लाइफ पर एक फिल्म बन रही है। हाँ हाँ सच में, लेकिन एक कैच है, ये चीज किसी को नहीं पता चलेगी कि वो फिल्म तुम्हारी लाइफ पर बेस्ड है। क्या तुम वो खुशी खुशी देखोगे? भाई मैं तो देखूंगा, रात में इंटरनेट से डाउनलोड करूंगा, कॉफी लाऊंगा, चिप्स लाऊंगा और खाते पीते वो फिल्म खुशी खुशी देख लूंगा। पर अब सोचो, ऐसी कितनी बायोपिक्स हैं जिनकी ओरिजिनल इंस्पिरेशन के बारे में हम लोग जानते ही नहीं है। जैसे तुम्हें पता है गुरु धीरूभाई अंबानी पर बेस्ड है। बहुत ईजी था यार, तुम्हें पता होगा है ना। बट कोई नहीं, मेरे पास ऐसी पांच और बायोपिक्स हैं जिनके बारे में आज हम बात करेंगे। उन बायोपिक्स के बारे में ज्यादा लोग जानते नहीं है कि वो किस पर बेस्ड है। तो this is Abhinav and you are watching Uncut.
Bachelor आदमी नहीं चाहिए।
तो बैचलर आदमी क्या टेररिस्ट होता है?
और नंबर फाइव, अलीगढ़। अलीगढ़ की स्टोरी एक ओल्ड प्रोफेसर सिरस के अराउंड रिवॉल्व करती है। इन्हें कॉलेज से निकाल दिया जाता है क्योंकि उनके सेम सेक्स रिलेशनशिप के बारे में सबको पता चल जाता है। और प्रोफेसर सिरस की रियल लाइफ में भी बहुत ज़्यादा चैलेंजेस रहे और इन्हीं छोटी छोटी प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस को इकट्ठा करके इनके डायरेक्टर ने ये फिल्म बनाई अलीगढ़। जरूर देखनी चाहिए आप।
Jain sir, Lieutenant Vikram Batra reporting sir.
तो number four, Shershaah. Major Vikram Batra की लाइफ पर बेस्ड है ये फिल्म और इस फिल्म में बहुत खूबसूरत परफॉर्मेंस दी है सिद्धार्थ मल्होत्रा ने और इस फिल्म की प्रेजेंटेशन बहुत पावरफुल है। क्यों? क्योंकि इस फिल्म में मेजर विक्रम बत्रा की लाइफ के हर एस्पेक्ट को दिखाया हुआ है, उनकी लव लाइफ, उनकी कारगिल वॉर और उनकी डेथ तक। थोड़ा लक्ष्य को भी याद दिला देती है फिल्म, बट एक्चुअली बहुत इंप्रेसिव फिल्म है, आपको जरूर देखनी चाहिए।
आपने काफी समय बिताया है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, है ना?
नंबर थ्री, शाहिद। राजकुमार राव की Shahid. Shahid is a masterpiece. ये फिल्म एक फेमस लॉयर और शाहिद आजमी की लाइफ पर बेस्ड है, जिनका रोल निभाया है राजकुमार राव ने। भाई hats off to the director यार, कैसे उन्होंने टेररिज्म और रिलीजन के इश्यूज को इस चीज में कवर किया है। समझने के लिए ये फिल्म आज ही देख लो, देखनी चाहिए थी आपको पहले ही।
अपनी कहानियों को एक आईना समझता हूं जिसमें समाज अपने आप को देख सके।
और नंबर टू, मंटो। ये फिल्म बेस्ड है राइटर सादत हसन मंटो के ऊपर और इस फिल्म का ट्रीटमेंट थोड़ा अलग है और बहुत इंप्रेसिव है। इस फिल्म में मंटो की शॉर्ट स्टोरीज के थ्रू उनकी खुद की लाइफ के बारे में बताया हुआ है और ये ट्रीटमेंट और ये राइटिंग इतनी इंप्रेसिव है कि आप एक्चुअली इसे मिस नहीं कर सकते।
जुबान चलाना शुरू कहाँ की अब तक? चंबल का हूं, समझा?
और नंबर वन, ट्वेल्थ फेल। <laughs> इसके बारे में एक्चुअली सब लोग जानते हैं। ये फिल्म बेस्ड है एक ऐसे I P S officer Manoj Kumar Sharma के ऊपर जो ट्वेल्थ में तो फेल हो गए लेकिन I P S बन गए और इस फिल्म से हमें बहुत ज्यादा सीखने को मिलता है। तो इनमें से कौन से फिल्म के बारे में आप पहले से जानते थे, ये तो कमेंट्स में बताओ। और ऐसी और भी फिल्म्स हैं जो शायद इसके अंदर कवर नहीं है, आप कमेंट्स में वो चीज़ भी लिख सकते हो। और इस वीडियो को अपने फिल्म लवर्स के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।